नमस्कार. सर्व क्षेत्रामध्ये महिला आता अग्रेसर आहेत. खऱ्या अर्थाने आपण सर्वजण या ठिकाणी दीपस्तंभासारख्या काम करणाऱ्या अनेक महिलांबरोबर चर्चा करत आहोत. आज आपल्या समेत आहेत मास्टर माइंड ग्लोबल स्कूलच्या प्रिन्सिपल प्रदिपा नायर. यांच्याबरोबर आपण शैक्षणिक क्षेत्रामध्ये उल्लेखनीय काम करत असताना त्यांच्याबरोबर संवाद साधणार आहोत. नमस्कार मैडम, आपका हमारे Bol bindas चैनल में तहे दिल से स्वागत करते हैं. हम आपसे पूछना चाहते हैं कि आपका इस मुलाकात के दौरान आपका संक्षिप्त रूप में आपका परिचय दीजिए.
नमस्कार, मैं प्रदिपा नायर, अ, मैं मास्टरमाइंड ग्लोबल स्कूल का प्रिंसिपल एंड, अ, मैं एजुकेशन फील्ड में मैं 2008, अ, फातिमा कॉलेज में लेक्चर ज्वाइन किया एंड 2009 में I was dietitian, SP food hospital Trivandrum में डाइटिशियन था एंड 2010 में मेरे को मैरिज, शादी होने के बाद मैं, मैं इधर पुणे में आया. उसके बाद, अ, मेरे सास फादर इन लॉ एक छोटा सा स्कूल रन कर रहा था भोसरी में. वो उनका रिटायरमेंट होने के बाद मैं वो स्कूल में एंटर किया. उसके बाद, अ, उधर का कंडीशन बहुत, अ, divorce means it was behind, backward था. सो स्टूडेंट का स्टडीज उसका कुछ भी मीन्स डिप्राइड क्लासेस में था. सो उसके लिए मैं क्या किया, मेरे को थोड़ा बुरा लगा, बच्चों का कंडीशन बहुत, अ, डाउन हो गया बोल के बहुत बुरा लगा. सो कुछ तो करना पड़ेगा सोच के मैं वो स्कूल के अंदर एंटर किया. फिर night classes, night tuition, free, free tuitions रखा है बच्चों के लिए. 8-9 बजे तक मैं ट्यूशन खुद में बैठ के, अ, 50-60 बच्चों के साथ बच्चों के लिए ट्यूशन लिया. फिर पेरेंट्स बहुत खुश हो गया, उनका बिलीवेंस मेरे ऊपर बहुत विश्वास रखा है एंड, अ, मेरे को मोटिवेट किया, ब्लेसिंग किया. सो उसके बाद मेरे को इंटरेस्ट आया, ओके हम ये फील्ड में हम अच्छा कर सकते हैं. ऐसा बहुत सारे बच्चों को डिप्राइव्ड क्लासेस में है, उनको कुछ तो करना ही पड़ेगा सोच के ये, अ, फील्ड में मैं एंटर किया.
आपने शिक्षा क्षेत्र में करियर कैसा चुना?
एक्चुअली पहले बोला मेरे सासू वाज रनिंग छोटा स्कूल रन किया था. सो उसमें बहुत सारा बच्चों का डिप्राइव्ड क्लासेस में था. सो उनको डेवलप करने के लिए मैं, अ, अ, छोटा बच्चों के टाइम में मैं थोड़ा, अ, टीचिंग वाज द ड्रीम था मेरे को. सो मिरर देख के मैं टीच करते, ऐसा मेरे को पैशन चालू किया. उसके बाद, अ, एक बार मेरे सासू का रिटायरमेंट होने के बाद वो स्कूल में मैं एंटर किया. सो उसके बाद मेरे को मालूम पड़ा पेरेंट्स सब लोग खुश था, मेरे स्टूडेंट्स का डेवलपमेंट देखा है, मेरे, अ, हार्डवर्क की वजह से बच्चों थोड़ा, अ, डेवलपमेंट हो गया. सो मेरे ड्रीम था वो मैं पैशन बनाया. उस दिन से मैं स्कूल के लिए आइडिया किया. अभी मेरे पास, अ, 2 स्कूल है एंड वो स्कूल में, अ, 2300 बच्चों पढ़ाई कर रहे. सो ऐसा It is it should be a passion passion मतलब लाइक अ ब्लड फैशन नहीं स्कूल चलने का बिजनेस नहीं है वो फैशन हो जाएंगे बट मेरे पैशन है वो ब्लड वैसा है सो so, बच्चों को कुछ तो कुछ नया कुछ तो टीच करना पड़ेगा इसलिए मैं एक चूज किया।
आपकी पारिवारिक जो पार्श्वभूमि है वो पहले से शिक्षा के संबंधित है?
नहीं सर एक्चुअली मेरे पापा पुलिस इंस्पेक्टर था तमिलनाडु में।
शुरू से? हम्म।
उसके बाद he got retired mummy was housewife housewife था। एंड मेरे ब्रदर एल्डर ब्रदर है वो बैंक में जोनल मैनेजर है H D F C zonal manager था। सो ये फैमिली बैकग्राउंड कुछ एजुकेशन में नहीं था बट मेरे टीचर को देख के मेरे इंग्लिश टीचर को देख के I got inspired सो उस टाइम से मैं थोड़ा I was getting motivation from the teacher so उसके बाद I got that and मेरे ड्रीम हैज स्टार्टेड now.
हाँ। आपको ऐसा लगता है कि वर्तमान में शिक्षा प्रणाली जो है, अभी जो चल रही है शिक्षा प्रणाली, वो बच्चों के लिए, स्टूडेंट के लिए उपयुक्त है?
Actually, after once NEP, New Education Policy is there, once NEP चालू हुआ, 100 percentage students will be benefited. उसमें स्किल बेस्ड है, वोकेशनल कोर्सेज है, सो बहुत सारा है। It is not a बच्चों का एनईपी 100% चालू होने के बाद बच्चों का बर्डन, एजुकेशन मतलब बर्डन नहीं हो जाएंगे, it will be like enjoyment. सब बच्चों को फेलियर है, एवरेज है, whatever it is, NEP policy चालू हो जाएंगे ना, सबको वोकेशनल कोर्सेज का सर्टिफिकेट सब मिलेगा, उनको स्किल, अंदर का स्किल they understand. उसके बाद this education will be a hundred percentage fruitful education.
hmm. दो साल पहले कोविड आया था, कोविड के बाद शिक्षा में बहुत बदलाव आ गया, तो उसमें जो बदलाव आया है, वो जो बदलाव आ रहा है, उसके वो बदलावों के बारे में आपका क्या कहना है?
Actually Covid के बाद बहुत सारा पेरेंट्स हो, पेरेंट्स एडमिशन लेने का बहुत इंटरेस्ट कम हो गया, उनका एनरोलमेंट बहुत कम हो गया। एंड बच्चों का कैसा था कोविड के बाद, it was a time pass education, मतलब सिर्फ एडवांटेज ले रहा था, ओके पास हो जाएंगे सब, एवरीथिंग वाज एडवांटेज एंड उतना सीरियस नहीं था। लाइक कैसा है, एक्सीडेंट होने के बाद फ्रैक्चर हो गया, ऐसा कोविड का पीरियड है।
हम्म।
उसके बाद एक बार स्कूल चालू होने के बाद लाइक फ्रैक्चर बच्चों को कैसा हम आगे लेके आने का, पहले का कैसा ट्रैक में लेके आने का, वो स्कूल का बहुत प्रॉब्लमेटिक था उस time.
हम्म।
So that time like fracture लोग को कैसा वॉकिंग स्टिक हम यूज किया, वैसा हम यूज करके अभी एटलीस्ट 80% ऑफ बच्चों विदाउट वॉकिंग स्टिक में अभी चल रहा है। So it is getting now, market is getting good with the education compare to Covid.
हमें अभी कोविड के बाद तो <clears throat> बच्चों का स्क्रीन टाइम कम होना चाहिए। तो पहले शिक्षा तो स्क्रीन पे नहीं थी, तो अभी स्क्रीन टाइम कम होना चाहिए, लेकिन ये बहुत बहुत सारे स्कूल है क्योंकि ऑनलाइन पढ़ाने के लिए वो बहुत प्रयास किया जा रहा है, तो इसके बारे में आपका क्या कहना है?
सर अभी इट इज़ वेरी बहुत मुश्किल है बच्चों के हाथ से मोबाइल रिमूव करने के लिए।
हाँ।
अवॉइड नहीं कर सकते बट रेस्ट्रिक्ट कर सकते।
हम्म।
सो, कैसा रेस्ट्रिक्शन है? लाइक uh, बच्चों को बोल नहीं सकते आप मोबाइल यूज मत करो, हम रेस्ट्रिकेट करें, अवॉइड किया ना बच्चों का आदत हो जाएगी उसको करने का। सो इंस्टेड उनको अवॉइड नहीं करने का, रेस्ट्रिक्ट करने का, मोबाइल को कैसा स्टडीज के हिसाब से डाइवर्ट करने का, that is more important. So आप मोबाइल को अवॉइड खींच के रिमूव करेंगे ना, बच्चों आगे बहुत कंपल्शन में करेंगे। So that is a habit of a child. So उसको अवॉइड नहीं करने का, रेस्ट्रिक्ट करो एंड वो रेस्ट्रिक्शन में उसको मोबाइल का आदत थोड़ा डाइवर्ट करके स्टडीज के हिसाब से you divert it.
लेकिन आपने अपने स्कूल में कुछ ऐसा प्रयास किया होगा कि बच्चों का स्क्रीन टाइम कम हो?
हाँ, पहले पेरेंट्स कंप्लेंट मेरे टेबल में आते, मैम मेरे बच्चों हमेशा मोबाइल में स्कूल से आए घर में आए तो खाना खा के मोबाइल में बैठते, सो पढ़ाई नहीं कर रहे, बहुत कंप्लेंट था। बट अभी हम हमारा स्कूल में कैसा है, वो मोबाइल को हम डाइवर्ट किया, एक्सक्यू लैब बोल के। एक्सक्यू लैब मतलब स्लो मोशन कैसा करने का, एक्टिविटीज है, प्रैक्टिकल। पहले कैसा है प्रैक्टिकल्स मतलब एक थर्मोकोल बना के लेके आओ, मॉडल लेके लेके आओ, बना के लेके आओ, ऐसा था। बट अभी क्या हम कैसा डाइवर्ट किया, वो मॉडल को आप एक काम करो, वीडियो बनाओ, वीडियो बना के एक्सक्यू वीडियो, स्टॉप मोशन ऐसा बना के आप लेके आओ। ऐसा मोबाइल को डाइवर्ट करके मीन्स रील्स, शॉर्ट फिल्म्स वो डाइवर्ट करके हम स्टडीज में हम लेके आए mobile. So restriction is different, avoid is can't avoid, हम अवॉइड नहीं कर सकते बट रेस्ट्रिक्ट करके उनका मोबाइल का क्या बेनिफिट है, wise ideal thinking you can inject on students mind.
हम्म। लेकिन बहुत से बच्चे ऐसे हैं कि स्कूल में भी स्क्रीन टाइम पे रहते हैं, घर में जब पढ़ाई करते हैं तो स्क्रीन टाइम पे रहते हैं, तो वो स्क्रीन टाइम पे रहते हैं या अगर मोबाइल में कुछ गेम होगा कुछ होगा तो वो देखते हैं, तो इसका बच्चों के पढ़ाई पे फर्क नहीं पड़ता, असर नहीं होता?
सर मोबाइल में गेम्स अब बोला बच्चों बहुत इंटरेस्टेड इन गेम्स, बट हमारा स्कूल में कैसा है, स्टूडेंट्स का एक क्वेश्चन टैग है, क्वेश्चन टैग घर पे जाके सॉल्व करके आओ, मोबाइल में करना ही पड़ेगा।
हाँ।
उसमें कैसा है, हम कैसा कैंडी क्रश खेलते, लेवल वन जीत गया, लेवल टू जीत गया, उसका स्कोरिंग मेरे फ्रेंड का कंपेयर करके स्कोरिंग कैसा है वो सब कंपेयर करके हम हैप्पी हो जाएंगे मार्क्स। वैसा सेम है, आप ये क्वेश्चन ये लेसन का कंप्लीट किया तो उसका मार्क्स ऐसा level one level two game वैसे हम बना के दिया एक ऐप पे, सो वो गेम वैसा बना के दिया बच्चों instead of playing Candy Crush वो सब्जेक्ट रिलेटेड का क्वेश्चंस एंड गेम्स है हमारे पास, वो खेल के अभी बच्चों कॉम्पिटिटिव में आया। So they are doing the best.
आपने केरल, तमिलनाडु जैसे उन्नत जिनका ग्रोथ बहुत आगे गया है शिक्षा में, उस स्टेट में काम किया है, काम करते हैं, तो यहाँ काम करते समय आप महाराष्ट्र में या अन्य राज्यों में शिक्षा के बारे में क्या सोचते हैं?
सर, केरला में you know सभी लोग को, पूरा इंडिया को मालूम है केरला इज लिटरेसी रेट ज़्यादा है, बट लिटरेसी रेट ज़्यादा है बट अपॉर्चुनिटी कम है। पैरेलली इफ यू सी ज़्यादा पढ़ाई करते but opportunity is very less. But Tamil Nadu compare करेंगे, Tamil Nadu and Maharashtra job opportunity is more. Tamil Nadu government students के लिए सब्सिडीज देते, फॉर एग्जांपल टेंथ पास हो गया आपको लैपटॉप देंगे, बच्चों को लैपटॉप देते, सो बहुत सारा सब्सिडीज है, discounts in studies means fees वो सब देते। एंड महाराष्ट्र में job opportunity is more. So compare Kerala is literacy rate is more, but Maharashtra and Tamil Nadu job opportunity is more. So compare to Kerala, Tamil Nadu and Maharashtra is best for the job opportunity, but Kerala literacy rate is more than that. Studies के लिए prefer देते, but job opportunity के लिए Tamil Nadu and Maharashtra is good. And obviously Maharashtrian people is like uh, where talent was there, उसको welcome करते. Door always door is over open for Maharashtrian. So talent है महाराष्ट्र में, you can win and you can hoist your flag. That is a difference.
Mother tongue में शिक्षा में हम जो पढ़ाई कर रहे हैं तो मदर टंग शिक्षा में इधर असर क्या होता है फिर?
Sir, state wise language is there. Maharashtra में मराठी, तमिलनाडु में तमिल एंड केरला में मलयालम, everything is there. But वो स्टेट में बच्चों स्टेट वाइज का लैंग्वेज सिखाते ना, that is out of state बाहर जाए तो वो इट इज यूजलेस, उसको अपॉर्चुनिटी उतना नहीं मिलेगा। सो बेटर है तो कौन सा भी स्टेट में mother tongue should be in first priority and second it should be Hindi, राष्ट्रभाषा it should be given priority. That will be more benefited all over India. So as per me, uh, mother tongue should be a first priority, second should be of Hindi, Rashtrabhasha. Mm. Then third, you can have uh, English or something where you can go away from out of India also, you can uh, live your life, survive kar sakte. So Rashtrabhasha is important than the mother tongue.
First priority राष्ट्रभाषा को मित्रांनो, आज आपण अशा एका व्यक्तिमत्वाची मुलाखत घेतलेली आहे.
Rashtrabhasha, yes.
खऱ्या अर्थाने शिक्षण क्षेत्रामध्ये अनेक झालेले बदलाव, अनेक झालेल्या गोष्टी, मुलांनी आपली स्वप्न साकार करत असताना शिक्षकांनी त्याच्यामध्ये दिलेलं सर्वात मोठं योगदान, इंग्लिश मीडियमच्या माध्यमातून हा सगळा प्रवास करत असताना आपल्या राष्ट्रभाषेला सर्वात महत्त्वाचं महत्त्व देण्याचं काम या माध्यमातून झालेलं आहे. मॅडम, तुम्ही आमच्याकडे आलात, तुमचं मनापासून स्वागत आहे आमच्या Bol bindas या स्टुडिओमध्ये आणि आपल्यालाही नवरात्रीच्या मनापासून शुभेच्छा.
Thank you, sir. Thank you, sir.
धन्यवाद.
Thank you.